नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है। आप पुरुष हैं और आपकी हथेली का हम विश्लेषण करने जा रहे हैं। सबसे पहले हथेली में नजर डालते ही एक चीज नजर आ रही है और वो चीज है आपकी मस्तिष्क रेखा और आपकी जो जीवन की लकीर है इसके बीच का गैप, जहाँ से ये उदय हो रहे हैं, जहाँ इनका उद्गम स्थान है, इनके बीच में गैप दिखाई दे रहा है। निश्चित तौर पे एक स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व आपका है। आप अपने मन के मालिक हैं। स्वयं के निर्णयों पे चलना आपको अच्छा लगता है। किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में जीवन में बहुत ज़्यादा काम नहीं कर पाएँगे। अपनी आगे किसी की ज़्यादा नहीं चलने देंगे। अपने मन के करेंगे, मन के मालिक रहेंगे और स्वतंत्र विचारधारा आपकी हमेशा बनी रहेगी। थोड़ा जिद्द भी बहुत ज़्यादा रहेगी, लेकिन आपके अंदर ये खूबी भी है कि आपके अंदर मैनेजमेंट की क्षमता जबरदस्त रहने वाली है। पुराने ढर्रे पे चलना, घिसी पिटी चीज़ों के साथ आगे बढ़ना आपको नागवार गुजरेगा, आप इसके साथ नहीं चलेंगे। नए आइडियाज के साथ आगे बढ़ना, नई सोच के साथ कदम से कदम मिलाना, नई टेक्नोलॉजी के कंधे पे हाथ रख के चलना, ये आपको अच्छा लगेगा और जीवन में इससे आपको ज़बरदस्त फायदा भी होगा। यहाँ पे एक बात और देखने को मिल रही है कि इसकी वजह से निश्चित रूप से जो है एक रिस्पॉन्सिबल व्यक्तित्व भी आपका उभर कर आएगा और रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना आप अच्छी तरह से जानेंगे और इसका सामाजिक फायदा आपको जीवन काल में मिलेगा। लेकिन एक कमी भी रहेगी, मंगल का ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है तो आत्मविश्वास कुछ ज़्यादा रहने की संभावना है, अति आत्मविश्वास जिसे कहते हैं ओवर कॉन्फिडेंस। और ये दो चीज करवाएगा जीवन में। एक तो भावनाओं के वशीभूत होकर आप गलत निर्णय ले सकते हैं और उस गलत निर्णय के कारण जीवन में जो आपकी डेवलपमेंट है, जो आपकी प्रोग्रेस है, वो बाधित हो सकती है और फिर उस डेवलपमेंट को पाना, उस प्रोग्रेस को पाना मुश्किल हो जाएगा, मनी अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने जैसा रहेगा। दूसरी बात है, ये एक और चीज करवा सकता है। जल्दबाजी में, अति आत्मविश्वास में गलत निर्णय ले सकते हैं और उस गलत निर्णय के कारण फिर यही चीज घटित होने की संभावना ज्यादा है। मानी सीधा सीधा तौर से अगर हम कहें, दो चीजों से बचना है। एक तो जल्दबाजी में और ओवर कॉन्फिडेंस में कोई भी डिसीजन नहीं लेंगे। चीजों का विश्लेषण करके, चीजों को परख करके, बड़ा सोच समझ करके आप जीवन में निर्णय लेंगे तो चीजें फायदे में रहेंगी। दूसरी बात, भावनाओं में बहकर कभी भी जीवन में निर्णय नहीं लेंगे। अगर लेंगे तो इसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। बाकी चीजें बेहतरीन है। जिद्दपन आपको अगर चीजों में सफल होने के लिए करनी है तो ये आपको कुछ दे के जाएगी, लेगी नहीं। दूसरी चीज, अब एक चीज बड़ी बारीकी से अगर देखें तो हथेली में कुछ अलग दिख रहा है और इस चीज का मैं बहुत सुंदर उपाय दूंगा तो कहीं ना कहीं ये उपाय जीवन में सफलता की स्थिति को दिखाएगा। यहाँ पे अगर ध्यान से देखें, निम्न मंगल से एक लकीर निकल करके यहाँ तक पहुंच रही है, किसी पर्वत पे नहीं जा रही है। और इस निम्न मंगल से जब पहुंच रही है तो करियर और धन की लकीर को काट रही है और राहु के पर्वत पे जो है एक गुणा का चिन्ह बन रहा है। फिर अगर आप ध्यान से देखें, एक लकीर यहाँ से निकल करके और इस चीज को काटती हुई आगे बढ़ रही है और मस्तिष्क की रेखा को काट के और एक हल्का जो है नक्षत्र का चिन्ह बना रही है। देखो, चाहे मस्तिष्क रेखा पे हो चाहे राहु पर्वत पे हो, जब कट और नक्षत्र का चिन्ह बनता है तो जब ये बलिष्ठ होने बैठ जाता है, अब तो ये धीरे धीरे जो है खत्म होने के कगार पे है, लेकिन इसने निश्चित ही, और इसका प्रभाव अभी भी है, अभी भी लाइन दिख रही है, तो कहीं ना कहीं जब ये जीवन की लकीर को काटता है तो कदम कदम पर व्यक्ति को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, कदम कदम पर। जब ये करियर और धन की लकीर को काटता है तो और यहाँ पे राहु पे एक गुणा का चिन्ह बन जाता है, तो तीन चार चीजों में से एक चीज करता है, या तो धन हानि करता है, या तो धन हानि हुई होगी निश्चित रूप से, या तो रहस्यमय चीज उत्पन्न हुई होगी, मानी या तो गोपनीय बीमारी पैदा हो गई, या तो कोर्ट कचहरी के मामले में चला गया, या बदनामी हो गई, बहुत बड़े संकट में फंस गए है ये चीज, या धन हानि हुई है। ये ये करवाता ही करवाता है या कर्जे में डाल देता है व्यक्ति को।
पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह व्यक्ति की जो है उतार चढ़ाव ज़्यादा झेलने पड़ते हैं। फिर ये मस्तिष्क की लकीर को काट रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि मानसिक रूप से व्यक्ति को ये जो है बहुत ज़्यादा संघर्ष करवाता है, मानी तनाव की स्थिति, डिप्रेशन की स्थिति में व्यक्ति रह लेता है। ठीक, फिर ये यहाँ पे भी जो है लकीर बन रही है, तो ये दोहरी मार व्यक्ति के जीवन में करता हुआ दिखाई दे रहा है। राहु का आपको क्या करना है, उपाय करना है। लंबे समय तक थोड़ा ज़्यादा करना है तो इसका प्रभाव नष्ट हो जाएगा और निश्चित ही आपको लाभ की प्राप्ति होगी। अब इसके साथ साथ एक चीज़ और दिखाई दे रही है, जरा बड़े गौर से देखें, ध्यान से देखें, और जो भी वीडियो देख रहे हैं अगर आपके हाथ में ये चीज़ें दिखाई देने बैठ गई तो ज़रूरी नहीं है इसी टाइम आपको इसका गलत फल मिल रहा है। कुछ समय बाद जब चीज़ें स्पष्ट होने बैठ जाती हैं तो इसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। तो उससे पहले ही इन चीज़ों का निराकरण करना शुरू कर देना है, तो चीज़ें वहाँ तक नहीं पहुँचेगी। मानी राहु अगर यहाँ पे कट का निशान आ रहा है तो ये मान लीजिएगा या तो गोपनीय बीमारी पैदा होने वाली है या किसी से ऐसा विवाद होने वाला है कि कोर्ट कचहरी का मामला बनेगा, या तो आप पे बहुत बड़ी कोई ब्लेम लगेगा, या तो कर्जे में फंसेंगे, धन हानि होगी। तो इस चीज़ को पहले पहचानना है और कदम कदम पर जो मुश्किलें हैं उनको रोकने के लिए राहु का सुंदर उपाय पहले कर देना है। बहुत सरल उपाय होते हैं, प्राकृतिक उपाय होते हैं। दूसरी चीज हमें देखना है सूर्य। सूर्य अपने आप में बहुत मायने रखता है। यहाँ पे देखेंगे आपकी सूर्य रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, बहुत अच्छी है। मस्तिष्क की लकीर से जब सूर्य रेखा जाती है तो स्पष्ट तौर से बताती है व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती है और व्यक्ति अपने बुद्धि के बल पे, अपने विवेक के बल पे जीवन में सफलता बहुत उत्तम स्थिति की प्राप्त करेगा, बहुत ही उत्तम स्थिति की। लेकिन ध्यान से देखिएगा, यहाँ से एक रेखा यूँ जा रही है, कट नहीं रही है, जा रही है, लेकिन कटेगी, मनी किसी चीज में बहुत बड़ी असफलता आपको मिलेगी। लेकिन अगर आप सूर्य क्रिया और दिव्य ध्यान योग क्रिया करते हैं तो ये चीजें नहीं होंगी। लेकिन एक चीज तो है, अब ये देखेगा ध्यान से यहाँ से हल्की एक रेखा बुध की तरफ जा रही है, बहुत हल्की है, बहुत हल्की है। अगर फोटो निकालेगी तभी दिखेगी, अगर हाथ को वैसे देखेंगे नहीं दिखेगी, लेकिन दिखे, दिख रही है। अब ये बुध की तरफ जा रही है तो क्या बता रहा है? इसका मतलब है कि आप अपने जीवन काल में वर्तमान समय में लगातार उलझे हुए हैं। सम्मान तो आता है, लेकिन बदनामी भी साथ-साथ आती है। आपकी परेशानियाँ जैसे खत्म ही नहीं हो रही हैं, आपका तनाव जैसे खत्म नहीं हो रहा है, आप मानो परेशानियों से मुक्ति नहीं ले पा रहे हैं। ये इस चीज को दिखा रही है। ऐसी स्थिति में जब इस प्रकार के चिन्ह हो तो व्यक्ति को एक तो कर्जे लेने से बचना है, कर्जा नहीं लेना है। दूसरी बात, ऐसी स्थिति में आप जितन जो प्रयास करते हैं वो प्रयास पूरी तरह से सफल नहीं हो पाता है। आप जो मेहनत करते हैं, जो परिश्रम करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो उसका पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पाता है। ऐसी स्थिति में जो क्वालिटी आपके अंदर होती है, जो योग्यता आपके अंदर होती है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पाती हैं। ऐसी स्थिति में निश्चित रूप से आपको सहजता से, सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। ऐसी स्थिति सूर्य की हो और राहु की हो, राहु क्षेत्र पे, तो यकीन मानिएगा आप अगर व्यापार के क्षेत्र में जाते हैं तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम और यश और वो ब्रांड बनकर आप नहीं उभर पाते हैं, जिसके लिए आपने सब कुछ दांव पे रख के व्यापार में गए थे। ऐसी स्थिति में अगर आप नौकरी कर रहे हो तो नौकरी में केवल और केवल आप इस्तेमाल होते हैं, धोखा खाते हैं, जो वास्तविक ग्रोथ है उसको आप नहीं कर पाते हैं। माने कर्म तो बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन उसका जो रिजल्ट मिलता है वो शून्य के बराबर मिलता है। ठीक है ना? ये क्या बताता है कि कहीं ना कहीं आपका जो निर्णय है वो पूरा बलशाली नहीं है, उसकी क्षमता कम है। आपका जो जीवन जीने का रूटीन है, जो तरीका है, उसमें गड़बड़ है, जिसके कारण आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो परस्पर सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में नहीं है। और जब सूर्य के चक्रों के साथ शारीरिक चक्र तालमेल में नहीं है तो इसका मतलब है जो आपका शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य है वो अनबैलेंस है। जो जीवन की वास्तविक खुशहाली है उसकी आपको चिंता करनी पड़ रही है। जो जीवन का उत्साह है, जीवन की ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको कहीं ना कहीं चिंता करनी पड़ रही है। क्या करना है आपको, मैंने पहले ही बताया है फर्स्ट में ही, आपको दिव्य सूर्य क्रिया निश्चित रूप से करनी है और थोड़ा लंबे समय तक करना है। अगर आप नियमित रूप से जो विधि मैं दे रहा हूँ उसी हिसाब से और एकाग्रचित्त मन से और अनुशासन में रह के दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं तो यकीन मानिएगा धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में आ जाएँगे और फिर जीवन के तमाम आयामों पे निश्चित रूप से इसका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। क्या प्रभाव मिलेगा? आपकी जो शारीरिक सेहत है वो बेहद अच्छी होगी, आपका जो मानसिक संतुलन है वो परफेक्ट होगा और आपका जीवन कहीं ना कहीं सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, चाहे उत्साह हो आपके जीवन का, चाहे ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। तो मैं राहु का भी उपाय दे रहा हूँ, मैं जो है दिव्य सूर्य क्रिया भी आपको दे रहा हूँ, दिव्य योग ध्यान क्रिया भी आपको दे रहा हूँ। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, ये बहुत अच्छी चीज़ है और ये चीज़ का मायना आप देखेंगे बड़ा ज़बरदस्त फायदा भी आपको मिलने वाला है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो ये आपकी जो करियर और धन की रेखा है ये थोड़ा सा जो है बढ़ नहीं पा रही है। आपको क्या करना है, लक्ष्मी का उपाय करना, दिव्य योग ध्यान क्रिया अपनानी है। इससे क्या होगा कि धीरे धीरे ये लकीर इससे मिलके आगे बढ़ जाएगी और आपके करियर के क्षेत्र में और आपके जो है धन के क्षेत्र में स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाएगी। और जब आप लगातार कोई चीज करते हैं तो ढाई से तीन वर्षों के बाद लकीरें अपनी अच्छी स्थिति में आ जाती हैं और पूर्ण फल मिलने बैठ जाता है। और दूसरी बात यहाँ पे देखिएगा, आपका अंगूठे में जो है यहाँ पे निश्चित रूप से एक, दो और तीन पोरवे बन रहे हैं और आपकी करियर और धन की रेखा धीरे धीरे जो है अच्छी स्थिति की ओर जा रही है। ये दोनों योग यहाँ पे बता रहा है। देखिएगा, जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से आपके जीवन में तरक्की के योग बन रहे हैं और वो भी बड़ी किस्म की तरक्की, बहुत बड़ी कामयाबी आपके हाथ लगने वाली है जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से। अचानक जीवन में तरक्की मिलेगी धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। निर्धन नहीं रहेंगे, गरीब नहीं रहेंगे, लेकिन जब तरक्की आपको बहुत ज्यादा मिलने बैठ जाएगी तो आपके अंदर अभिमान जरूर आ जाएगा। आपको अपनी बुद्धि चातुर्य और अपने मस्तिष्क शक्ति के बल पर इससे संभल कर चलना है, क्योंकि साथ साथ में गुरु का जो प्रभाव है वो बढ़ जाएगा और उसके बढ़ने से क्या होगा कि धार्मिक प्रवृत्ति भी ज्यादा आएगी आपके अंदर। धर्म कर्म के कार्यों में भी आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। दान पुण्य से संबंधित चीजों में ये योग अच्छा दिखा रहा है। धन के लिए बयालीसवें वर्ष से ये योग बहुत अच्छा है। व्यवसाय इत्यादि चीजों को दिखा रहा है और व्यवसाय में जाते हो तो विशेष सफलता को भी प्राप्त करेंगे, ये दिखा रहा है कि बयालीसवें वर्ष से निरंतरता है, धन हानि की कोई बड़ी आशंका नहीं दिखाई दे रही है। धन इस रूप में रहने वाला है कि धन के मामले में आपको लज्जित ना होना पड़े, धन के मामले में बहुत ज्यादा संघर्ष ना करना पड़े। अब इसके बाद सवाल आता है कब कब धन में बहुत बढ़ोतरी होगी। देखिए बयालीसवें वर्ष से और अंत तक आपका जो धन का मामला है ये स्टेबिलिटी की ओर जा रहा है, तो लगातार इसमें वृद्धि होगी, खत्म नहीं होगा, ठीक है ना। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। हाँ, दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है, जल्दबाजी और भावनाओं से बचना है। जल्दबाजी में लिया गया निर्णय, ओवर कॉन्फिडेंस में लिया गया निर्णय और भावनाओं में लिया गया निर्णय बहुत कुछ करवा सकता है। तो इन चीजों से संभल के रखेंगे तो बयालीसवें वर्ष से आगे का समय बेहद अच्छा है। अब देखिएगा यहाँ पे ये तो है, इसका एक और वाणी है आपकी हथेली में, एक और चीज दिखाई रही है। आपका जो ये पर्वत है, ये हिस्सा है, ये है आपका केतु का हिस्सा। केतु एक रहस्यमय ग्रह है और हमारे हस्तरेखा शास्त्र में सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है ये। इसको सबसे बड़ा महत्व दिखाया दिया गया है। अब किस लिए दिया गया है? देखो, एक तो है ये अन्वेषण का ग्रह है, मानी विज्ञान का ग्रह है ये। ये खोज करता है, ये देखता नहीं है, ये केवल चीजों को खोजता है। इसकी प्रवृत्ति है खोजनी, क्योंकि ये केवल क्या है, सर का नहीं, नीचे धड़ का हिस्सा है। एक राक्षस के दो हिस्से, एक राहु बना, एक केतु बना। ये केतु है, ये आपके तीन जन्मों के कर्मों को दिखाता है। आपकी अंत में गति क्या होने वाली है उस चीज को दिखाता है। आप किस योनि में दोबारा जन्म लेंगे, जन्म मरण के बंधन से क्या मुक्त हो जाएंगे, इस ये इस चीज को दिखाता है।
अध्यात्म के प्रति आपकी कितनी रुचि रहेगी, ये इस चीज को भी दिखाता है। आप किस, आपके संस्कार कैसे हैं, आप किस कुल के व्यक्ति हैं, ये इस चीज को भी दिखाता है। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखिएगा। एक तो देखिएगा आपकी हथेली में एक तो जो है बहुत सारी लकीरें जालनुमा बना रही है। तो अभी कुछ समय तक, लगभग लगभग तीन साढ़े तीन साल तक संघर्ष तो जीवन में रहेगा, चाहे हल्का रहे चाहे ज्यादा रहे, लेकिन केतु स्पष्ट बोल रहा है संघर्ष रहेगा और मन के अंदर चिंता भी बनी रहेगी, ये रहेगा। लेकिन इष्ट की शरणागति इसमें राहत देने वाला काम करेगा। अब यहाँ पे देखिएगा तीन रेखाएँ हैं और तीनों यव अक्षर से बनी है, ये बहुत अच्छा है। मानी आने वाला समय आपका राजा के समान भोग भोगेंगे, इस प्रकार की दिखाई दे रही है। अब ये है पहली रेखा, यव अक्षर से बनी है। मैं यव अक्षर नहीं प्रिंट करूँगा, सीधा दिखाऊँगा। रेखा पूरी है, सुंदर है, स्पष्ट है और पहली रेखा है, ठीक है। ये रेखा आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके आरोग्य के बारे में और आपके तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। निश्चित तौर पे आने वाले समय में स्वास्थ्य का जो मामला है, तंदुरुस्ती का जो मामला है और आरोग्य का जो मामला है वो बेहतरीन रहने वाला है। थोड़ा सा जो है, जो ग्रहों से विकार उत्पन्न होते हैं वो तो होंगे, जब भी ग्रह गड़बड़ होंगे तो स्वास्थ्य पे प्रभाव डालेंगे, लेकिन जो संकट पैदा करे, जो लाइलाज बीमारी हो, वो नहीं दिखाई दे रही है। तो स्वास्थ्य के मामला हो, आरोग्य का मामला हो, तंदुरुस्ती का मामला हो, बेफिक्र रहने की आवश्यकता है। हाँ, थोड़ा रूटीन पे ध्यान जरूर दें। दूसरी बात, आपकी ये दूसरी रेखा भी बहुत सुंदर है और ये रेखा है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। ये रेखा आपके करियर और धन की रेखा से संबंध रखते हैं। तो ये रेखा भी जो है अच्छी स्थिति में आने की ओर अग्रसर हो रही है और ये रेखा भी जो है आपकी सुंदर और अच्छी स्थिति में है। इसका मतलब है कि निश्चित रूप से धन और संपत्ति का जो मामला है, जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से उसमें अस्थायित्व आता हुआ दिखाई दे रहा है, परेशानी वाली चीजें खत्म होती हुई दिखाई दे रही है, चीजें बेहतरीन अवस्था में जा रही हैं, बहुत सुंदर।
अब यहाँ पे देखेंगे तीसरी रेखा। तीसरी रेखा भी स्पष्ट अवस्था में आ रही है। ये रेखा है सुख की रेखा। अब देखिएगा, यहाँ पे समझिएगा, हमारे जीवन में स्वास्थ्य है और धन भी है। आ यदि सुख ना हो तो कोई फायदा है? नहीं है। ये तीसरी रेखा क्या बता रही है कि निश्चित तौर पे केतु के कारण, और केतु आपके कर्मों को दिखाता है पूर्व जन्म के, इस जन्म के अगले जन्म में मिलेंगे, इस जन्म के बुढ़ापे काल में मिलेंगे, ठीक है ना। लेकिन ये क्या बता रहा है कि कहीं ना कहीं आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का जो सुख है वो बहुत सुंदर रूप में प्राप्त होगा। अब ये तीन रेखाएँ मैंने पहले भी बोले आपकी जन्मों को बताती है। तीन रेखाएँ स्पष्ट हैं, सुंदर हैं और बहुत क्लियर है। क्या बता रही हैं कि आपने पूर्व जन्म में बहुत उच्च और पुण्य कर्म किए हैं। इसका मतलब है आपका जो पूर्व जन्म था वो भी निश्चित रूप से मनुष्य योनि का था, और उस मनुष्य योनि में आपने निश्चित ही जो है उच्च और पुण्य कर्म किए। और किस उम्र में किए हैं देखिएगा, उस जिस उम्र में उस वर्ष जन्म किए होंगे ना, उसके दस सालों के बाद इस उम्र में उसका फल मिलता है। तो तीसवें वर्ष के बाद लगभग बत्तीस और तैंतीसवें वर्ष में से आपने अच्छे और पुण्य कर्म शुरू किए थे उस जन्म में, ये आपका प्रारब्ध है। और उस जन्मों का फल मिलेगा बयालीसवें वर्ष के बाद से। किस रूप में? अच्छी विद्या, चाहे आपने स्कूली विद्या अच्छी की हो, कॉलेज की विद्या अच्छी प्राप्त की हो, या आपको अच्छा नॉलेज प्राप्त होगा विद्या के रूप में, और अच्छा धन। मनी धन के मामले में बहुत ज्यादा संघर्ष खत्म होने की कगार पे रहेगा। किसी से लौटा हुआ धन, किसी के, किसी से जो है झपटा हुआ धन नहीं रहेगा। चाहे एक रुपया रहेगा वो भी शुद्ध रहेगा। अपने खून पसीने से कमाया हुआ, धर्म और कर्म से कमाया हुआ पैसा आपके पास रहेगा। और अंत में भी ऐसा आप जो है कर्म करेंगे कि एक दिव्य आत्मा की तरह श्री हरि के चरणों में आपको जगह मिलेगी। और जो दूसरा जन्म होगा वो ऋषि कुल में आपका होगा, मानी बहुत बड़े अच्छे कुल में होगा जो पूरी तरह से धार्मिक होगा। हो सकता है वैराग्य की ओर चली जाएँ, चले जाएँ आप, और किसी गुरु के शरणागति हो और किसी पंथ में जाएँ, जिससे जन्म मरण से उसके बाद मुक्ति है। ये आपका डीएनए यहाँ पे बता रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, ये बहुत समझने की चीज है, ठीक है ना। ध्यान से देखेंगे बड़े ध्यान से इस प्रकार से जो है चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है। किसका प्रभाव पड़ रहा है? केतु का। मछली कहाँ पे टच कर रही है? जीवन पे। जीवन का मतलब जो आपका जीवन चल रहा है। और ये अभी पुष्ट नहीं हुई, धीरे धीरे ये प्रखर होती हुई दिखाई दे रही है। मानी आने वाले समय में केतु के कारण धार्मिक प्रवृत्ति ज़्यादा रहने वाली है। धर्म और अध्यात्म में रुचि ज़्यादा बढ़ने वाली है। और ये कहाँ देख रहा है? सीधा शनि को। शनि क्या है? भाग्य स्थान है। हथेली में शनि क्या है? भाग्य स्थान है। धन का स्थान भी इसे कहा गया है। और जब केतु की मछली किसी पर्वत को देखती है, उस पर्वत के गुणों में वृद्धि करती है। जब ये स्पष्ट हो जाएगी, और ये स्पष्ट कब होगी? साढ़े तीन वर्षों के बाद इसका फल मिलेगा। ये शनि को देख रही है, मानी धन में अचानक वृद्धि करेगी। बृहस्पति को देखने का मतलब ज्ञान में वृद्धि, सूर्य को देखने का मतलब अपने कार्यों में बहुत बड़ा विस्तार, और शनि को देखने का मतलब भाग्य स्थान, भाग्य में वृद्धि। सीधी सीधी बात है, व्यक्ति दस रुपये कमा रहा होगा, लेकिन इसका प्रभाव पड़ने से वो आयु दुगनी होके बीस रुपये हो जाएगी। दस हजार कमा रहा होगा बीस हजार, बीस लाख कमा रहा होगा चालीस लाख। इस तरह से उस व्यक्ति के धन में वृद्धि होती है। तो यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दिखा रहा है कि इसका जो प्रभाव पड़ेगा साढ़े तीन वर्षों के बाद जो है ठीक ठाक पड़ने बैठ जाएगा। दो तरफा, एक तो धन में वृद्धि आएगी, दूसरी धर्म और अध्यात्म के क्षेत्र में वृद्धि होने बैठ जाएगी, और आपको अपने जीवन काल में यात्राओं का मौका मिलेगा, सुखद यात्राओं का, ठीक, निश्चित रूप से। अब थोड़ा सा और चीज भी देखें, अच्छी भी देखें आपने, बुरी भी देखी और भी देखें। अब यहाँ पे देखेंगे शुक्र के पर्वत में आप अगर देखें तो कुछ रेखाएँ ऊपर की ओर स्पष्ट तरीके से अभी पूरी नहीं हुई लेकिन होती हुई दिखाई दे रही है। काम के प्रति जुझारूपन ज्यादा बढ़ने वाला है और खासकर 2022 की मिडिल से कार्य के प्रति जुझारूपन ज्यादा रहेगा। जिस काम को हाथ में लेंगे जब तक पूरा नहीं हो जाता है तब तक छोड़ेंगे नहीं, और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे एक्सपीरियंस बढ़ेगा और इसका फायदा मिलेगा। या तो पद बढ़ेगा या काम कर रहे होंगे तो काम बढ़ेगा, काम में विस्तार होगा। ये आपका जो है शुक्र पर्वत की ये वर्टिकल लाइन है कह रही है, कुछ चीजें बहुत अच्छी हैं, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे देखो अब यहाँ पे हल्के रूप में अगर हम देखते हैं, अगर ये इस प्रकार से मछली का चिन्ह बन, बनाता है, जब ये पूरी मछली का चिन्ह बन जाएगा, ये मछली के आकार ले रहा है, चिन्ह बनाएगा, तो आपको यात्रा का बहुत बड़े लाभ मिलेगा, बहुत सारी यात्राओं का लाभ मिलेगा। कभी इस देश, कभी उस देश, कभी उस देश, मानी विदेश यात्राओं का जबरदस्त लाभ मिलने वाला है और सुखद लाभ। हो सकता आप व्यापार ऐसा फैल जाए, चाहे ऑनलाइन व्यापार हो, चाहे प्रैक्टिकल व्यापार हो, चाहे कुछ ऐसा काम हो कि जिसमें यात्राएँ हो, लेकिन अभी नहीं, अभी थोड़ा दूर का मामला है, लेकिन होगा। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे इस तरह से आपकी जीवन की रेखा जा रही है और यहाँ से एक रेखा चंद्रमा की ओर आ रही है। दो चीजें बताता है ये। एक तो चाह कर भी अपने जन्म स्थान में परमानेंटली बसेरा नहीं है, जन्म स्थान से दूर ही, चाहे दूसरा शहर हो, ठीक है ना, चाहे दूसरा गाँव हो, चाहे विदेश हो, अपना मकान वगैरह वहीं बनाने बनाएँगे और वहीं जो है शिफ्ट हो जाएँगे, वहीं आपका जो है चार चरखा चलेगा। दूसरी बात है, चंद्रमा बता रहा है कि फूड बिजनेस, अगर व्यापार में फूड बिजनेस हो, दूध का व्यापार हो, पानी का व्यापार हो, ऐसी चीज हो, या शिपिंग है, इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, फूड बिजनेस है, ऐसी चीजों में अगर जाने की कोशिश करते हैं जीवन काल के बयालीसवीं के बाद से, तो कामयाबी बहुत श्रेष्ठ रहने वाली है। अगर नहीं भी जाते हैं तो विदेश यात्राओं का आपको मौका मिलने वाला है। ठीक है, अब एक चीज और देखेंगे, यहीं से एक रेखा निकलती हुई और बुध की तरफ जा रही है। ये रेखा जैसे जैसे स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, वैसे वैसे आपकी आयु में वृद्धि होती जाएगी, वैसे वैसे आपको सफलता दिखनी शुरू हो जाएगी। निश्चित आपको लगने बैठ जाएगा कि अब सफलता मेरे हाथ में आने वाली है। व्यवसाय कर रहे होंगे तो तरक्की आपनो आपको प्रैक्टिकल रूप में दिखनी हो जाएगी। वाणी को बेचेंगे उससे फायदा हो गया है, मानी बोलने के ढंग के कारण जीवन में जबरदस्त धन की प्राप्ति होगी। लेकिन एक कमी भी रहेगी, जब तरक्की की उस सीमा को पार कर रहे होंगे तो निश्चित रूप से पेट से संबंधित परेशानियाँ भी हावी होनी बैठ जाएँगी। इससे कहीं ना कहीं जीवन में दुखी रहेंगे। एक तो पानी का जो सेवन है वो जीवन में आप हरदम ज्यादा करेंगे, इस बात का ध्यान रखें। दूसरी बात है, कि भोजन करने के बाद अगर गुड़ का थोड़ा सेवन कर सकते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। बाकी कुछ खास उपाय मैं ऑडियो के माध्यम से आपको दे रहा हूँ, लेकिन कुछ कुछ वीडियो में दे रहा हूँ, इसका भी ध्यान रखें, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिएगा, ये तो हमने देख ली है। अब ये रेखा अभी इस रूप में है कि पैसा कितना भी आ जाए बचना थोड़ा मुश्किल रहेगा। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पूरी इस क्षेत्र को एक दूसरे को काटती हुई रेखाएँ यहाँ पे जन्म लेती हुई दिखाई दे रही है। इसका क्या मतलब है? ये आपके वर्तमान समय को बता रहा है कि वर्तमान समय में नेगेटिव ऊर्जा का जो प्रभाव है आपकी हथेली में जबरदस्त पड़ रहा है। निश्चित रूप से आपका जो मन मस्तिष्क है उसमें कंफ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति और निर्णय लेने की क्षमता में असर डाल रहा है। दूसरा असर ये आपकी आर्थिक सेहत पे डाल रहा है, कहीं ना कहीं आपका जो आर्थिक मामला है उसको ये कमजोर करने का कार्य कर रहा है। तीसरी अगर हम देखें तो आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उसमें ये बाधा डालने का कार्य कर रहा है। तो थोड़ा सा अपना रूटीन आपको बदलना पड़ेगा। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है बीच की उंगली की तरफ। धार्मिक भावनाएँ जबरदस्त रहने वाली हैं, ईश्वर में अच्छा खासा विश्वास रहेगा। ये पूरी तरह से अपने अच्छे अनुपात में है, तो इसका मतलब निश्चित है कि आपकी जो मानसिक क्षमता है, आपकी जो आध्यात्मिक क्षमता है वो दुरुस्त है और इसका आपको फायदा मिलेगा। स्वाभिमानी रहेंगे, विवेकपूर्ण व्यवहार करेंगे, दूसरों की मदद करने वाले भी होंगे और बुद्धिमत्ता से आने वाले समय में काम करेंगे। भाग्य का भी अच्छा आपका साथ मिलेगा। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इस तरफ, यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा जबरदस्त बनी रहेगी। दोनों उंगलियाँ बराबर हैं और दोनों मिडिल फिंगर से यहाँ पे छोटी हैं। वर्तमान में धन और यश की भूख ज़्यादा है, पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और इस समय आप अगर हम बात करें तो मातृ जीवन का लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है ज़्यादातर। ये उंगली सीधी खड़ी है, हल्की झुकी हुई है, धन कमाने की ललक जबरदस्त दिखाई दे रही है। ये इसके पहले पौरवे तक भी पहुँच रही है। निश्चित रूप से अगर हम देखें तो वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहने वाली है, कम्युनिकेशन स्किल्स ज़्यादा रहेंगे और व्यापार में होंगे तो व्यापार में आने वाले समय में वृद्धि होगी, विशेषकर बयालीसवें वर्ष से। इसके बारे में हमने जान लिया है।
यहाँ पे अगर हम बात करें आपकी हृदय की लकीर की, तो जीवन काल में महत्वाकांक्षा बहुत ज़्यादा रहने वाली है। जो सोच रहेगी वो निरंतर आगे बढ़ने की रहेगी, जो इच्छा रहेगी एक टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी और इसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े, कोई जुगाड़ लगाना पड़े, कोई हथकंडा इस्तेमाल करना पड़े, इन किन प्रकार जो भी आपसे हो जाए आप करेंगे। यहाँ पे मस्तिष्क रेखा जबरदस्त है, देखिएगा एक चीज बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है, प्राय बहुत ज़्यादा सोचने वाला व्यक्तित्व रहेगा। ज़्यादातर हमेशा आप कल्पनाओं में डूबे रहेंगे। आपका जो मन है वो एकाग्रचित थोड़ा कम हो पाएगा, इसलिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। लेकिन ये निश्चित है कि श्रेष्ठ सफलता भी हासिल करेंगे। हाँ, आपका जो मन है बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में भी डूबा रहेगा, इस बात की भी जो है ये इशारा कर रहा है। जीवन की रेखा देखें तो पूरी तरह से पीछे की ओर है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी और परिवार के प्रति जो है केयरफुल व्यक्तित्व भी रहेगा। इसके बारे में हमने बता दिया है, उपाय भी दूँगा, इसके बारे में भी बता दिया है, इसके बारे में भी। शुक्र का पर्वत अगर देखें तो अच्छे फल देता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है जालनुमा बन गया है, तो कोई ना कोई उलझन अभी कुछ समय तक बनी रहेगी, कोई ना कोई चिंता भी बनी हुई है। बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं अभाव की स्थिति है। निम्न मंगल थोड़ा कन्फ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति और डिसीजन लेने की क्षमता में असर डालता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन उच्च मंगल बहुत अच्छा है, जिसके कारण पराक्रम और एनर्जेटिक स्वभाव बना हुआ है। यहाँ पे अगर हम बात करें, ये पर्वत शनि की तरफ झुका हुआ है, थोड़ा परिवार को लेके कुछ चिंताएँ रह सकती हैं और अभी जो है ये आपके अंदर साधारण व्यक्तित्व देते हुए दिखाई दे रहे हैं। दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। मिडिल फिंगर, फिंगर के नीचे का भाग देखें तो ठीक ठाक है, कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ थोड़ा रह सकती हैं, इस और थोड़ा ध्यान दें, इसके बारे में हमने बता दिया है। बुध थोड़ा सा अनबैलेंस है। वाणी की शक्ति में चाहे कम्युनिकेशन स्किल्स हो चाहे धन का मामला हो, इसको बुध को थोड़ा ठीक करें, इसके लिए जो है दिव्य योग ध्यान क्रिया का सहारा लें। चंद्रमा की स्थिति अगर देखें, चंद्रमा थोड़ा अनबैलेंस है, कभी-कभी मन गड़बड़ रहेगा, थोड़ा सा मानसिक परेशानियाँ भी आपको झेलनी पड़ेंगी, हो सकता है इमोशनली थोड़ा परेशान रह सकते हैं, कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहेगा।
और आपको अपना डाइजेस्टिव सिस्टम का थोड़ा ध्यान रखना है और थोड़ा योगा इत्यादि करें जिससे नींद आने में खलल ना पैदा हो। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें तो बहुत अच्छा रहेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।